और अंग्रेज इतने अच्छे थे, तो हमारे माता-पिता, दादा-दादी, नाना-दादी, पूरवज, क्या वो सब पागल थे, जिन्हों ने पूरा दम लगा दिया, पूरी ताकत लगा दी, कि हमें अंग्रेज और अंग्रेजी से मुक्ती चाहिए. निजभाशा उन्नत अहे, सब उन्नत को मूल, बिन निजभाशा ग्यान के, मिटे नहिय को सुन, शोताओं, दर्शकों, विचारशील, मानव जाती में, उन्नती, प्रगती और विकास करने वाले, सभी प्राणी जन्, हम सभी, एक और भाग रहे हैं और वो है क्या? अगर हमें अंग्रेजी आती है तो हम पड़े लिखे, और नहीं आती तो हम पड़े, क्या ऐसा सूचना, ऐसा समझना, ऐसा मान लेना उचित है? बिलकुल भी नहीं, मित्रों हमारे देश में, हमारे माता-पिता, हमारे आडोसी-पडोसी, हमारे संबंधित लोग, क्या मानते हैं कि बच्चा इंग्लिश स्कूल में पढ़ रहा है, इसलिए, वो ज्यादा समयदार है, ज्यादा गुद्धी मान है, ज्यादा विवेकशीर है, ज्यादा इंटारीजेंट है, ज्यादा इंडस्टियस है, मुझे ऐसा लगते हैं कि ऐसे बच्चे ज्यादातर ओवर कॉन्फॉड़ेट होते हैं, आज मैंने एक समुह में विद्यारथियों से, छात्रों से या सिश्यों से कहिए, एक बात बोली, कि मैं आप में से प्रतेक्र, से फीस लेना बंद कर दूँगा, यदि आप हिंदी वर्ण माला में ये भी बता दें, कि कितने अक्षर होते हैं, सच मानिए, किसे ने का शालेस, किसे ने का चापन, किसे ने का सेंटालेस, मिस, सभी ने गैस अपलाई करें, और किसी को भी मालूम नहीं था, क्यों मालूम नहीं था, वो परिशानी की बात नहीं है, मैंने अभी बोला, निज भाषा उन्नत है, सब उन्नत क्यों मूल, बिन निज भाषा ग्यान के मिटे नहीं को सुल, हमें अपनी वर्ण माला इसलिए नहीं मालूम, कि हम तो अपने पूरों जन्मों से, यहने दादा दादी के, नाना नानी के, और उससे भी पहले लोगों से, जो संस्कार लेते आएं, उसी से तो भाषा मूलते हैं, तो भाषा में वर्ण माला जानना आवशा कहां है, ऐसे तो मेरा यह प्रश्ण ही बेकार है, लेकिन किसी को क्रम बद्ध तरीके सा ए आ, य ई, उ ओ, ए, आ, ओ, नमालू हो, हरस और बेरग, बेशक नमालू हो यहने जल्दी बोले जाने वाला और धीमे बोले जाने वाला, ऐसी चीज़ें नमालू हो, कोई बात नहीं, लेकिन भूमी का भूमी गत शब्द लिखने पड़ें तो वो भी हम लिखनी पाते छात्र लिखते हैं तो छात्र हो जाता है ऐसे तूटियां हम जो करते रहते हैं उसका कारण क्या है? कि हम उतना भी ध्यान नहीं देते हैं कि जितना इसलिए देना चाहिए कि उसका अर्थ बदल जाता है जैसे मने चात्र और चात्र का अंतर बताया काम और कम का अंतर देख लीजिए आ लगा दो तो काम हो गया और नहीं लग छूट गया तो कम हो गया लेकिन अंग्रेजी के बारे में संभी लग लोक एगे सरु डोल realidade होते हैं हग अब उनसे कहो कि की के बाद कौन सा अक्षर आता है तो वह क्यू को कहएंगे कयो कयो यने क्यू शब्द नहीं बोल पाते एक्स नहीं बोल पाते हलाकि सोह भी नहीं बोल पाते क्या बहुत सारे अक्षर हैं जैसे आई अंग्रेजी के अक्षरों में भी हम ठीक नहीं बोल पाते हैं और हिंदी में तो खेर बोलते ही नहीं सुनने के बाफ़ून, देखने के बाफ़ून हम इतने लापरवा क्यूं होते हैं ये बात आसानी से समझ में नहीं आती है बट मैं यहां आज इस लेक्षर के माध्यम से ये माता पिता से अनुरोध करना चाहता हूँ कि वो अपने बच्चों को कहानिया सुनाएं, कविताएं सुनाएं, चुटकुले सुनाएं और उनसे कहें कि ऐसा ही वो लोग भी करें, तो इससे केवल वाट पटुता ही नहीं बढ़ेगी, रिडी विटनेस ही नहीं आएगी, वरन शब्दों के उचारण, अब जैसे उचारण शब्द है, तो हम उचारण बोलते हैं, कारण है, तो हम कारण बोलते हैं, क्यों? हम अंग्रेज हो गए और अंग्रेज भी नहीं हो गए, तो साथियों यहां पर जो मैंने इस विशे को आज लिया, वो मुझे बड़ा कश्ट में लगा, जब मैंने बचों से का चलो, आई डिसकस करते हैं, ग्राउंड फ्लोरी इस बैटन और अपस स्टोरी, तो स्टोरी को स्टोरी को स्टोरा या कुछ कुछ बोल रहे थे, और यह वाली बात तब है जब हम दस से पंदरा दिन से लगा तार एक दूसरे से संबाद कर रहे हैं, मैं यहां यह कहना चाहता हूँ, कि बात हिंदी की हो या अंग्रेजी की, हम सुनते तो हैं, लेकिन कहते नहीं है, बोलते नहीं है, प्रस्तुत नहीं करते हैं, प्रकट नहीं करते हैं, और हम ओवर कॉंफिडेंट रहते हैं, अरे यह तो ऐसी बोल देंगे, यह भी कोई टापिक है, यह भी कोई सिचुएशन है, यह भी कोई सरकंस्टांस है, यह भ संबोल्स मेरी से संबध्ध लोग, जो लोग भी मझे सुन रहे हों, आपको याद होगा कि हर विशय को मैं आपको दो दिन बुलवाता था संबोल्स आपने एक दिन का ग्राउंड फ्लोरी इस बेटर, तो दूसरे दिन कहता था अपर स्टोरी इस बेटर, ऐसा बोलिए, यानि ए और बी को अपोजिट कर दिया, क्यों हो, हर चीज के हर जैसे हर सिख्चे के दो साईड होते हैं, ऐसे हर विशय के दो पहलू भी होते हैं, अगर बचचे को तरक संगत बनाना है, तो आवशक्ता किसकी है, उसके दोनों पक्षों का ग्यान हो, अंग्रेजी में हो, हिंदी अब साथियों मैं इस बात पर आता हूं जो मैंने जहां से स्टार्ट किया था और वो था कि अंग्रेजी अगर इतनी अच्छी है जिससे सम्मान मिलता है जिससे रिस्पेक्ट मिलती है जिससे से बिलता है और अंग्रेज इतने अच्छे थे तो हमारे माता-पिता हमारे दादादी हमारे नाना नादी हमारे पूरवज क्या वो सब पागल थे जिन्हों ने पूरा दम लगा दिया पूरी ताकत लगा दी कि हमें अंग्रेज और अंग्रेजी से मुक्ती चाहिए 1947 में हम आजाद हुए हम आज भी आजाद हुए तो कहने हैं स्वतंत्र हुए कहने में लगता है कि हम तो संस्कृत बोलने वाले लोग हैं ऐसा नहीं तो जो लोग भी स्वयम भी आप सोच करके देखिए कि आप एक भी सिंटेंस ऐसा नहीं है दाट यू केन एक्स्प्रेस यूरसल्ब्स इन हिंदी और इंग्लिश आइदर इन हिंदी और इंग्लिश हाँ खिचडी जरूर पका देंगे और वो भी जब लिखने को कह जाए तो वो खिचडी पकना भी कश्ट कर हो जाएगा यहां कहने का अभी प्राय है कि कल्पनाएं हो या दिवा स्वप्न स्वप्न हो या विचार भावना हो या भाव सभी का माध्यम तो भाशा ही है Language is a source of expression exchange of thoughts and means of communication और उसमें accent is the soul of language it gives it both feeling and truth उसके बावजूद भी हम विज्ञान में पारंगत होना चाहते है हम इतिहास के अच्छे ग्याता अपने आपको सिद्ध करना चाहते है हम राजदीती में अपनी पकड़ अच्छी बनाना चाहते है लेकिन हमें politics और statesmanship में economic और economics में और economical में अंतर समझने की ज़रोती हम नहीं समझते जो बुल रहा है सब ठीक है तो सबसे पहले जब तक school, college खुलें चात्रों को विद्यार्थीों को जिग्यासू उन लोगों को आगे बढ़ने के लिए एक काम रोज करना चाहिए आपके घर में ड्रेसिंग टेबल होगा आप कोशिश कीजिए कि कोई पुस्तक हाथ में लेकर उसमें किसी भी विशे की थ्री रीडिंग्स कीजिए माल दीजिए कि परग्राफ थ्री हंड़र्ड वर्ड्स का है या ऐसे थ्री हंड़र्ड वर्ड्स का है या लेसन थ्री हंड़र्ड वर्ड्स का है तो उसकी फर्स्त रीडिंग टेन मिनिट्स में कीजिए या थर्टी वर्ड्स पर मिनिट तो जब आप रीडिंग कर रहे हैं, आपका फोकस आपकी बुक पर होना चाहिए, आपकी मदर ने लेफ्ट आप खोल रखा है, आपके फादर वर्ट सेप पर लगे हुए, लगे रहने दीजिए, आपका फोकस आपके मिदर पर होना चाहिए, चाहिए वो ड्रेसिंग का है, या आपका है, या बातरूम का है, वैं या बातरूम का ज़ए या रिदिंग प्रॉपरली फोर 10 मिन इन इन फोर 30 मिनिट, 30 वर्ट पर मिनिट तो आप उन वर्ट इन में लटक गए, जिजग गए, तुटला गए, उन वर्ट को अंडरलाइं करते होगे, second reading कीजिए that is 60 words per minute 5 minute में उस paragraph को complete कीजिए उस exercise को complete कीजिए और third reading that is 100 words per minute 3 minutes में उसको पूरा इस angle से कीजिए याज आपको audition के लिए जाना है किसी भी channel पर आपका जो presentation है उसके अंदर आपका फेस तो अच्छा दिखना ही चाहिए आपके होट अच्छे लगना ही चाहिए आपके प्रस्तुती अच्छी होने ही चाहिए और अगर उसमें आप सफल हो जाते हैं रेडियो पर टीवी पर किसी भी चैनल पर इसे आप प्रकर बनाने के लिए अच्छा बनाने के लिए जहां आप थ्री रिडिंग कर रहे हैं उन्हें वेरी फर्स डे आज से रिकॉर्डिंग में भी डालते जाएं जो कुछ आज आप बोल रहे हैं थर्टी डेस तक रोज ऐसे फर्स डे की रिकॉर्डिंग को सुनिये और लास डे की सुनिये तो आप में इतना कॉन्फिडन्स आजाएगा बले बले आपको जिसे मजे आ जाएंगे तो भचों साथियों आप वृद्ध है या युवा age is just the number लेकिन ये समस्या सभी के साथ है सभी को अभ्यास प्रियत्न और प्रियास करना चाहिए इससे language में do-do होगा तो जी-ो आपके मन में जो आ रहा है वह बोलेंगे नहीं आप go बोल जाएंगे beauty बठ है और आपके मन में P.U.T. भी आ रहा है तो आप पुठी बोलेंगे और नहीं बोलेंगे जो मैं नहीं बोलना चाहता बी-ो-डी से बी-ो-डू से जी हो के लिए या बी-ो-टी से बठ की जगा P.U.T. को बठ दिस ओल दस नोट बीड रूल्स जैसे आप नर्सरी से 12 तक ग्रैमर, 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 प्रनांसियेशन, फॉनेटेक्स किस-किस एंगल से पढ़ते रहते हैं लेकिन वो परीक्षा पास करने के पढ़ते हैं इसलिए ज़िए आप चाहते हो कि आपके जो उचारण अच्छे हो तो पहले अगर हिंदी में अच्छे हैं तो अन्रेजी में होंगे अन्यथा नहीं तो रीडिंग और कंसेंट्रेटेड रीडिंग मेक्स ए परसन एन एग्जेक्ट परसन कि अच्छे हैं अच्छे हैं कि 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 अच्छे हैं makes a person ready person and if you are writing if you are revising it makes a perfect person तो आप स्वयम भी और अपने बच्चों को भी देव अन से reading habit डालिए और हर दिन नया chapter नया thought लेकर के चलिए आप के बच्चों में भी और आप में भी confidence आएगा boldness आएगी और confidence और boldness आने पर दुनिया में आपको respect मिलेगी so today I wanted to let you know what is the role of language in one's personality that is all for today, thank you everybody That is everything